नमस्कार, मैं danishanzar और आप देख रहे हैं पीआरबी भारत जोड़ो यात्रा, जो कि कन्याकुमारी से चली थी, आधा से ज़्यादा सफ़र अपना तय कर चुकी है। हमारे साथ सरवन पांडे हैं जो कि अयोध्या से आते हैं। किसान आंदोलन में भी आपने इन्हें देखा होगा, बखूबी आंत किसानों का साथ दिया और यहाँ भारत जोड़ो में भी वो यहाँ पे जुड़े हैं और लगातार कन्याकुमारी से पैदल चल रहे हैं। एक तस्वीर हम आपको दिखाना चाहते हैं, इधर देखिए, पहले एक बार तस्वीर दिखा दे, फिर आपसे सरवन जी बातचीत करेंगे। तस्वीर में देख सकते हैं राहुल गांधी की यहाँ पे यात्रा जो है वो किस तरीके से चल रही है। काफ़ी यात्रा जो है काफ़ी सफल मानी जा रही है, कई आधे से ज़्यादा सफ़र यात्रा तय कर चुकी है। और यहाँ पे राहुल गांधी भी आप तस्वीर में देख सकते हैं किस तरीके से लोगों का हुजूम है। ये लाइन की अगर बात करें तो कई किलोमीटर तक ये लाइन है जो कि ऐसे ही चल रही है और कोई हाईवे का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, गाँव की सड़क का इस्तेमाल कर रहे हैं राहुल। देखिए तस्वीर जूम करके दिखाइए, जो आसपास के नेता हैं वो देखिए वहाँ राहुल गांधी को वहाँ देखिए लोगों को बुला रहे हैं किस तरीके से कि आइए मिलिए, और लोगों को चल रहे हैं, वहाँ के जो आसपास के नेता हैं उनसे मिल रहे हैं और चल रहे हैं। देखिए तस्वीरें किस तरीके से सुरक्षा के जो घेरा है उसको लोग तोड़कर आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं पुलिसकर्मी जो है उनके भी पसीने जो है वो छूटे हुए हैं। सरवन पांडे जी हमसे जुड़े हुए हैं जो लगातार कन्याकुमारी से आ रहे हैं साथ, उनसे बातचीत करेंगे। पहले तस्वीर दिखाई किस तरीके से लोग पागल हुए हुए हैं कि हमें उनसे मिलना है, भेंट करना है। देखिए ये यात्रा है, इसी की बात हम लगातार कर रहे हैं और लगातार ये यात्रा जो है वो आधा ज़्यादा सफ़र का ही कर चुकी है और कश्मीर तक जाएगी। एक बार पीछे भीड़ दिखा दीजिए, फिर सरवन पांडे जी से बातचीत हम करेंगे। एक बार भीड़ दिखाइए, पूरी भीड़ दिखाइए। लगातार कई किलोमीटर तक ऐसे ही, और बीच में जो गाड़ी आप देख रहे हैं वो सुरक्षाकर्मी की गाड़ी है और पीछे एम्बुलेंस है, फिर उसके बाद फायर ब्रिगेड की गाड़ी है, कुछ जो ऑफिशियल गाड़ी है जो राहुल गांधी के साथ हमेशा चलती रहती है वो है, और लगातार राहुल गांधी जो है वो यहाँ से पैदल चल रहे हैं। सरवन पांडे जी आपसे अब बातचीत करेंगे। देखिए राहुल गांधी जी यहाँ पे थोड़ा सा रुके हैं, क्या क्या मामला है यहाँ पे? वो लोग फोटो खींच रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं, इसलिए काफिले पे रुक रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं लोगों से, यहाँ की समस्या भी जानने की कोशिश कर रहे हैं। सरवन पांडे जी से बातचीत करेंगे। काफिला तो बहुत लंबी है, लंबी कतार है और बहुत लंबा सफर करके आप यहाँ पे आए, क्या कुछ आपने भारत को देखा, क्या लगा है जो टूटा हुआ है जिसको जोड़ने का प्रयास कर रहे हैं?
बिल्कुल, जिस तरीके से ये कन्याकुमारी से और कश्मीर तक की जो यात्रा है भारत जोड़ो, ये वाकई में भारत के उस एकता, उस अखंडता, उस संप्रदाय को प्रति दिखाता है। जो लोग कहते थे राहुल गांधी के साथ एक व्यक्ति नहीं चलने वाले हैं, ये राहुल गांधी के पीछे जनसैलाब चल रहा है। मैं कहता हूं मौजूदा सरकार से जो सत्ता में बैठी हुई है, राहुल नहीं मसाल है, नया जवाहरलाल है। क्योंकि जवाहरलाल के कंधों पे जिस तरह से पूरे देश का दायित्व था, उसी तरीके से आज राहुल गांधी के कंधों पे पूरे देश का दायित्व है। और मैंने केरल भी देखा, मैंने तमिलनाडु देखा, आंध्र प्रदेश देखा, कर्नाटक देखा, तेलंगाना देखा और अभी महाराष्ट्र में देखा। ये भीड़ लगातार बढ़ती जा रही है और ये लोगों का जो प्यार है और जनादेश है जो राहुल गांधी के प्रति, ये आने वाले सत्ता में हकबकाई हुई है। जिस तरीके से देश में राजनीतिक भाषा, प्रांत, जाति और मजहब के नाम पे लोगों को लड़ाया जा रहा है। आज देश में एकता की जरूरत है, हम उस एकता के ऐसे पायदान पे चल रहे हैं।
ठीक है, लोग यही पूछ रहे हैं आखिर टूटा क्या है, भारत तो जुड़ा हुआ है, टूटा क्या है जो जोड़ना चाह रहे हैं।
आप बताइए, देश में जाति जाति और धर्म के नाम पे, हिंदू मुसलमान के नाम पे आपने देखा होगा चुनाव गुजरात में है, हिमाचल में, गुजरात में है, देश में प्रधानमंत्री चुनाव की राजनीतिक मुद्दों को जाति धर्म में लड़ाना चाहते हैं। क्या वाकई में इस देश में जाति और धर्म और प्रांत के नाम पे लोगों को लड़ाया जाएगा? आप बताइए, भारतवासी सभी हैं, ये लोग किस तरीके से, आज कितनी ज्यादा बेरोजगारी है, आप सभी मुद्दों को लेके हम इस यात्रा में चल रहे हैं। इसमें कोई एक मुद्दा नहीं है, इसमें कोई सत्ता का मुद्दा नहीं है।
गिरिराज सिंह है bihar, bihar से बगल में है, आप अयोध्या के रहने वाले हैं, वो कह रहे हैं गिरिराज सिंह की ये टुकड़े टुकड़े गैंग को जोड़ने की ये बात कर रहे हैं, कहीं कहीं कन्हैया पे भी इशारा कर रहे हैं गिरिराज सिंह कह रहे हैं टुकड़े टुकड़े गैंग को जोड़ रहे हैं आप लोग।
देखिए, टुकड़े टुकड़े गैंग को अब इन्हों को टुकड़े में कर दिया है। ये गिरिराज सिंह क्या है, नफरती चिंटू हैं। ये ऐसे वो हैं कि जो देश में नफरत फैला के, नफरत की अफीम, हम नागपुर महाराष्ट्र में ही नागपुर सबसे बड़ी अफीम का कारखाना है जो पूरे देश में फैलाई जाती है। नागपुर की नारंगी देश के लिए हानिकारक है और ये भीड़ तय कर चुकी है कि जो आने वाली, जो मौजूदा हमारे आने वाले राज्य हैं, उन राज्यों से जब यात्राएं गुजरेंगी तो देश में जो दिल्ली के गद्दी पर बैठे हुए हाकिम हैं उनको ये नजर आने लगेगा कि इस देश की जनता अब पूरी तरीके से एक साथ खड़े होने का काम कर रही है।
भी लगता है कि rahul gandhi को कहीं ना कहीं देर हो गई, जिस तरीके से छवि उनकी अब बदली है, निखर के छवि आई है, तो वो देर हो गई, पहले करना चाहिए था, क्योंकि कई राज्य में चुनाव हो गए हैं, चौदह चला गया आपका, उन्नीस चला गया।
देखिए, देर कुछ नहीं होती है, देर उनको होती है जिनके विजन नहीं होते हैं। rahul gandhi के पास भारत के लिए वो परिकल्पना थी जो भारत को देखना चाहते थे, जो गांधी के विचारों पे चलना चाहते थे, जवाहर के विचारों पे चलना चाहते थे। आज हमें सत्य अहिंसा का पाठ क्यों पढ़ाना पड़ रहा है? जो लोग देश में 2014 में आए थे वो देश में नफरत फैलाने का काम करते थे। मैं तो चला था जानिबे मंजिल, लोग मिलते गए, कारवां बनता गया। लेकिन यहाँ पे rahul gandhi के पीछे जो कारवां है ये पूरे देश में आप देख रहे होंगे, godi media दिखा नहीं रही है कुछ, godi media देख रहे हैं। स्मृति ईरानी जी कहाँ है सिलेंडर लेके? आज स्मृति ईरानी जी नहीं दिखाई दे क्योंकि भीड़ से परेशान है, उनको सत्ता का सुख चाहिए और हमारे नेता को जमीनी मुद्दों को उठाना चाहिए।
ठीक है, बहुत प्रेम मिला, प्रेम मिल रहा है, लेकिन अब तक कोई विरोध नहीं कहीं पे कुछ हुआ।
ये जमीनी मुद्दे पूरा पूरा प्रेम प्यार और पूरा सब मिल रहा है।
लेकिन राजस्थान से जो खबर आ रही है वहाँ जो है कहा जा रहा है कि यात्रा नहीं होने देंगे, भारी विरोध करेंगे। जो गुर्जर समाज समिति के जो अध्यक्ष हैं आरक्षण समिति के, उनका कहना है कि हम राजस्थान से यात्रा नहीं गुजरने देंगे।
मैं कहता हूं इस यात्रा में पहले ही हमारे rahul gandhi जी ने संकेत दे दिया है, इस यात्रा की कोई शक्ति नहीं रोक सकती है। ऐसे लोग जो इस देश को तोड़ना चाहते हैं वो लोग हमें नहीं, मैं कहता हूं जान देने के लिए rahul gandhi के लिए तैयार हूं। इस यात्रा को कोई नहीं रोक सकता। ये कश्मीर तक बारह राज्यों से 150 दिन और उसमें पूरा 3570 किलोमीटर ये यात्रा कंप्लीट होगी और इस देश में एक नई आयाम, जिस तरीके से भारत छोड़ो के लिए हमने गोरे अंग्रेजों के खिलाफ आंदोलन किया था, उसी तरीके से ये भारत जोड़ो के नाम पे हम भारत को एकत्रित करने का काम कर रहे हैं और भारत के उस सौहार्द को, भारत के उस प्यार को, गरीबों को, किसानों को, मजलूमों को, सभी लोगों से राहुल गांधी मिलते हुए जा रहे हैं। इसीलिए देश के प्रधानमंत्री को बौखलाहट है, क्योंकि उनको सत्ता की कुर्सी चाहिए। ऐसे सत्ताधारियों को सत्ता से बेदखल करना है।
विरोध झेलने के लिए तैयार है क्या अगर कहीं विरोध होता है?
अरे विरोध विरोध के लिए ताकत होनी चाहिए। ये हमारे साथ इतने हाथ हैं, इतनी भीड़ है, विरोध करने का किसी के पास जज्बा नहीं है। अब राहुल गांधी को लोग प्यार कर रहे हैं, नन्हे मुन्ने बच्चे भारत जोड़ो भारत जोड़ो, नफरत छोड़ो भारत जोड़ो, ऐसे ऐसे नारे का उद्बोधन करके और राहुल गांधी जी के साथ करने का काम करते हैं। मैं कन्याकुमारी से देख रहा हूँ जिस तरीके से जनसैलाब और प्यार मिल रहा है, ये पूरी तरीके से सरकार को घुमाने का काम करेगा, सरकार को सत्ता से बेदखल करने का काम करेगा।
क्या हौसला में कुछ कमी आई है, पैर सूजा हुआ है, फूल गया है, क्या है? क्योंकि आधा कह ले कि आधा भारत आपने सफर कर लिया है।
बिल्कुल देखिए, कदम कदम मिलाए जा, खुशी के गीत गाए जा। ये जो प्यार है ये हमारे पैरों में बड़े बड़े छाले पड़े, हमने बड़े बड़े पहाड़ों, बड़े बड़े पर्वतों से हमने इस यात्रा को आगे जाने का काम किया। ये यात्रा पूरी तरीके से आगे चलती और बढ़ती जा रही है। ये सरकार ने पूरी तरीके से देश की जनता को, जो कहते थे किसानों की आय दोगुनी होगी, उन्होंने किसानों की आत्महत्याएं दोगुनी कर दी। क्या इस सरकार ने देश की जनता के साथ खड़े होने का काम किया? देश की जनता को सिर्फ और सिर्फ नफरत में बांटने का काम किया। मैं कहता हूं राहुल गांधी जी के नेतृत्व में ये पूरी देश की जनता खड़ी हुई है और ये सरकार को पूरी तरीके से चुनौती देने का काम कर रही है।
एक बार भी आप यहीं पर रहिएगा, फिर बातचीत करेंगे। एक बार भीड़ देखिए, लगातार जो कितने दूर से लग, देर से हम लगातार एक्सक्लूसिव बातचीत कर रहे हैं और लगातार भीड़ आ रही है। आप सोचिए कि कितनी भीड़ गुजर गई और वहाँ देखिए लोग जो है लगातार यहाँ पे चल रहे हैं और पूरी भीड़ जो है वो उधर से और भीड़ आ रही है। वहाँ तस्वीर दिखाइए, यही किलोमीटर रफ्तार जो है चलता रहता है लोग, और जो यहाँ के लोग हैं आसपास के वो भी जुड़ते रहते हैं और कई हज़ारों तो शुरू से उनके साथ जुड़े हुए हैं कन्याकुमारी से, और एक सरवन पांडे हैं जो कि कन्याकुमारी से वो भी जुड़े हुए हैं। आपसे सवाल ये है कि आप अयोध्या से आते हैं, हमने आपको किसान आंदोलन में भी कवर किया, तो सवाल यहाँ पे ये बनता है कि जिस तरह देश में एक हिंदुत्व का कहीं ना कहीं जो बोलबाला हो जाता है, उस बीच में जोड़ने की राजनीति, ये कितना फैक्टर काम करेगा राहुल गांधी का?
ये फैक्टर पूरा काम कर रहा है, तभी आपको मैंने पहले भी बता दिया है कि गिद्ध मीडिया दिखाने का काम नहीं कर रही है। आप देख रहे होंगे गिद्ध मीडिया पहले शुरुआती में आज तक चैनल आए थे, आज तक को क्योंकि केरल में जिस तरीके से भीड़ का जनादेश देखा, कर्नाटक में देखा, तमिलनाडु में देखा, सभी राज्यों में जो जिस राज्यों में गुजरती हुई ये यात्रा है पूरा जनसैलाब मिल रहा है, तो इससे पूरी तरीके से सरकार हताहत है। मैं कहता हूं आप भी अब दिखाइए, आप जैसे पत्रकार आ गए हैं तो इस देश में अब जो सच है वो कहीं में दिखने का काम। आपने गुजरात चुनाव को छोड़ दिया है इस भारत यात्रा के लिए, तो कहीं ना कहीं भारत यात्रा पूरे देश के लिए सफल साबित हो रही है और ये सत्ता को चुनौती देने का काम कर रही है। राहुल गांधी जी का जज्बा जिस तरीके से है, सुबह छह बजे छह बजे यात्रा चालू हो जाती है और जो लोग कहते हैं राहुल गांधी जी गाड़ी से यात्रा कर रहे हैं, मैं कहता हूं नरेंद्र मोदी को भी आप भी इस यात्रा में आइए, आप पैदल नहीं चल पाएंगे। हमारे देश के हमारे एक ही शेर राहुल गांधी है जो पैदल चलने का काम कर रहे हैं। और कदम
न्योता किससे कि कौन कौन नेता है जिन्हें आप न्योता देना चाहेंगे कि वो आए आपके साथ शामिल हो?
बिल्कुल मैं कहता हूं, सबसे पहले तो वो सिलेंडर स्मृति ईरानी, क्योंकि वो महिला, अरे मर्यादा देखिए सिलेंडर उठा, अरे देखिए मैंने सिलेंडर कहा है, मतलब सिलेंडर उठा के उन्होंने विरोध प्रदर्शन किया।
थोड़ी मर्यादा से नाम लीजिए, न्योता दे रहे हैं, न्योता प्रेम से दिया जाता है सरवन जी।
अब देश में जाति और धर्म के नाम पे, भाषा के नाम पे, प्रांत के नाम पे नफरत चल रहा है, तो आप आइए सिलेंडर लेके भारत की यात्रा करिए, क्योंकि सिलेंडर ग्यारह सौ रुपये महंगा हो गया है, पेट्रोल सौ रुपये है, किसानों के आय नहीं मिला। मैंने कर्नाटक में देखा किसानों की प्याजें ऐसे सड़ रही हैं, तो राहुल गांधी जी मिले, वो जन जन से मिलते हुए जा रहे हैं, देश के प्रधानमंत्री फोटो खिंचवा रहे हैं, केवल कैमरा जीवी का काम कर रहे हैं। तो देश में कैमरा जीवी की सरकार नहीं चाहिए, अब देश में एक ऐसा प्रधानमंत्री चाहिए जो जन जन की आवाज सुने। राहुल गांधी हमारे देश के लिए, हमारे प्रत्येक व्यक्ति के लिए।
लोगों को ठीक है, लोगों को जोड़ रहे हैं आप, लेकिन क्या जो संगठन है, जो क्षेत्रीय संगठन है, उन्हें भी जोड़ने की यहाँ प्रयास हो रहा है क्या? क्योंकि कोई भी यात्रा निकलती है उसमें एक राजनीतिक लाभ की महत्वाकांक्षा जरूर होती है, तो यहाँ क्या चौबीस के लिए क्या तैयारी है, क्या लाभ दिख रहा है इस यात्रा से, या कोई संगठन को आप जोड़ पाए हैं क्या? लोग तो जुड़ रहे हैं,
बिल्कुल देखिए, लोग जुड़ रहे हैं और राजनीतिक फायदे की यहाँ बात नहीं है, यहाँ देश को जोड़ने की बात है।
नेता जुड़ रहे हैं।
जो देश में बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं उनको उठाने की बात है। आपने देखा होगा संसद भवन में जब हमारे राहुल गांधी जी जमीनी मुद्दों को उठाते हैं तो कहीं ना कहीं उसको दबाया जाता है। इसलिए राहुल गांधी जी की यह भारत जोड़ो यात्रा जन जन तक इसलिए पहुंच रही है कि जन जन का मुद्दे जब जगह जगह से उठेंगे तो ये आग और तूफान उठेंगे। राहुल नहीं सुनामी है, नया इंद्र महात्मा गांधी है, नया महात्मा गांधी है। और महात्मा महाराष्ट्र में अपार प्यार मिल रहा है, अपार जन समर्थन मिल रहा है।
महाराष्ट्र में कितना प्रेम मिल रहा है लोग,
लोग कह रहे हैं, लोग दीदार करने के लिए, राहुल गांधी के चेहरों के दीदार करने के लिए और प्रधानमंत्री कैमरे में फोटो खिंचवाने के लिए। तो नेता कैसा चाहिए जो सड़कों पे चल के और लोगों से
तो आप मान गए कि राहुल गांधी अब टक्कर के हो गए हैं, परिपक्व परिपक्व हो गए यात्रा से।
बिल्कुल, अरे क्यों पहले के पहले भी टक्करते थे।
पहले छवि थोड़ा दूसरा था,
नहीं, छवि देखिए वो गिद्ध मीडिया दिखाने का काम नहीं कर रही थी, जो आज भी नहीं दिखा रही है, क्योंकि बिकाऊ मीडिया अब देश से सफाया हो रहा है। जो लोग इस यात्रा में जुड़ रहे हैं, जब उनको पता चलता है, जो लोग चलाते हैं कि गाड़ी से चल रहे हैं राहुल गांधी, जब उनको 25 किलोमीटर एक दिन में पैदल चलना पड़ता है तो वो समझ जाते हैं, वो 10 लोगों को और बताते हैं। तो ये प्यार और ये कश्-, कन्याकुमारी से कश्मीर कर यात्रा, ये भारत को वो दिखा देगा जो प्रधानमंत्री ने भी कभी नहीं देखा होगा, भारत की जनता वो दिखाने।
मतलब यात्रा को लेकर के कहीं सीधा सीधा चौबीस पे भी एक चुनौती आप कहीं ना कहीं दे रहे हैं।
देखिए, राजनीतिक पार्टी है तो राजनीतिक अखाड़ा ही होगा, ये राजनीतिक अखाड़ा है।
वाह, आप खुल के बोल रहे हैं।
हाँ, राजनीतिक अखाड़े में तो राजनेता ही लड़ते हैं, कहीं वो उसमें पिक्चर, यहाँ कला का थोड़ी प्रदर्शन हो रहा है। तो ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ये कला का प्रदर्शन कर रहे हैं। वाकई में देश में मौजूदा मुद्दों की जरूरत है। राजनेता का ये मतलब नहीं होता है वो सत्ता की कुर्सी लेके लिए चले, राजनेता का ये मतलब होता है कि वो जन जन की हक के लिए आवाज उठाए और जो आज आवाज उठाए।
आप यात्रा से आपकी छवि कहीं हिंदुत्व की एक ज़रूर रही है, आप चुनाव भी लड़े, वहाँ अपने सीट से अयोध्या में। तो एक छवि आपकी हिंदुत्व की भी रही है, उस छवि को दे, देखते हुए भी फिर भी आप यात्रा से जुड़ गए।
देखिए, मैं सनातन धर्म को मानता हूँ, मैं वसुधैव कुटुंबकम की धरती से आता हूँ। भारत उस एकता का प्रतीक है। हमारे यहाँ हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई आपस में सब भाई भाई का नारा है।
मतलब भारत जोड़ो यात्रा ने आपको भी जोड़ दिया, क्योंकि आप बीच में भटक गए थे,
हाँ? अरे बाप को जोड़ दो। हाँ? नहीं देखिए, अब आप बताइए, भटकने का काम जो लोग कह रहे हैं कि आप भटक गए थे, हम भटके नहीं, हम सीधे रास्ते पे थे। कुछ लोगों को सीधा करना चाह रहे थे, इसलिए थोड़ा सीधे होने के लिए, सीधे करने के लिए थोड़ा उसमें घुसना पड़ता है। इसलिए हमने हमेशा मुद्दों को उठाया है और आज भी शुरू से मैंने कन्याकुमारी से तमाम ऐसी यातनाएं, हमने सड़कों पे सोए, हम खाना नहीं, भूखे नहीं, हमारे यार मित्र लोग सब लोग ऐसे काटते हुए चले, लेकिन यात्रा में जरूर आज उनको प्यार और मिल रहा है।
ठीक है रहे।
टिक, अरे टिक रहे हैं कि चढ़ रहे हैं, सरकार पे चढ़ाई कर रहे हैं। जिस तरीके से पहले 1900 सदी में जिस तरीके से युद्ध होता था, ये राजनीतिक युद्ध है और ये जन जन की आवाज उठाने का युद्ध है। मैं कहता हूं इस मशाल को जलेगी और आने वाले समय में राहुल गांधी एक ऐसे ज्वाला की तरह सत्ता को हिलाने का काम करेंगे, ये सरकार समझी नहीं होगी।
आप तो राहुल गांधी के आगे चल रहे हैं, माफी चाहते हैं आपको रोके, अब तो सबसे पीछे हो गए, कितना मुश्किल होगा फिर आगे जाना आप।
अरे मुश्किल कुछ नहीं है, पीछे से आगे बढ़ना, आगे से पीछे चलना, ये तो रीति और रिवाज है, ये तो चलन आता गया है। तो आज हम चलते रहेंगे, कदम कदम मिलाए जा, सब लोग चलेंगे, साथी चलेंगे। बहुत सारी भीड़ है इनके साथ चल, बहुत सारी देखिए आती जा रही है, अब यहाँ नहीं पीछे।
अब तक भी एक सेकंड दिखाइए, अब तक जो भीड़ है वो अब तक खत्म नहीं हुई है। वीडियोस की अगर हम बात करें तो लगभग 14-15 मिनट की वीडियो हो चुकी होगी और भीड़ अब तक खत्म नहीं हुई है। लगातार जो लोग हैं वो आ रहे हैं, जो कि कन्याकुमारी से लगातार चल रहा है। एक बड़ी बात है कि कोई नेता के पीछे लोग जो है इतनी भारी संख्या में जुड़े और कहीं ना कहीं राहुल गांधी की बात करें तो छवि जो है पहले से बेहतर ज़रूर हुई है। कई सर्वे आ चुके हैं कि छवि बेहतर हुई। बहुत बहुत धन्यवाद बातचीत करने के लिए पांडे जी।
बहुत बहुत धन्यवाद भी आपका, गुजरात चुनाव छोड़ के और ये भारत यात्रा को आप दिखा रहे हैं, आप जो हमेशा दिखाते रहे।
चलिए
आप जैसे पत्रकारों को इस देश की जरूरत है और गिद्ध मीडिया का बहिष्कार करिए। जय हिंद, जय भारत।
तो बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते अगले वीडियो में, बने हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।